Hello friends, once again welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे seeking of representations objections if any for the OMR based examinations. जो भी ओएमआर बेस्ड एग्जामिनेशन होते हैं Jkssb की तरफ से, उसकी जब ऑफिशियल आंसर की आती है तो आपको रिप्रेजेंटेशंस ऑब्जेक्शंस फाइल करने के लिए कहा जाता है। यानी अगर आपको लगता है कि कोई भी क्वेश्चंस जिसको आप क्लेम कर रहे हो कि इसका ऑप्शन ये नहीं बल्कि ये होना चाहिए, तो आप उसके लिए REPRESENTATION FILE कर सकते हो। ये REPRESENTATION आपको कैसे फाइल करनी है, इसका क्या कुछ प्रोसेस है, ये मैं आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बताने वाला हूं और विद लाइव प्रूफ आपको बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहले आपको Jkssb की ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो ओपन कर लेनी है और उसके बाद वहां पर आपको अपने रोल नंबर या एप्लीकेशन फॉर्म जो नंबर होगा वो आपने इंटर करना है और साथ में डेट ऑफ बर्थ इंटर करके आपको लॉगिन हो जाना है। और उसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन आपसे मांगी जाएंगी वहां पे वो आपको फिलअप करनी है और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है और लास्ट में आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा और सबमिट करने के बाद आपकी REPRESENTATION जो है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले जिस भी क्वेश्चंस के लिए रिप्रेजेंटेशंस आप, अ, सबमिट करना चाहते हो उसके साथ आपको जो है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जो है वो देने होंगे। ये डॉक्यूमेंट्री एविडेंस आप चाहे विकिपीडिया से हों या किसी बुक्स से हों, उस बुक का नाम, उसका पेज नंबर और साथ में वहां से फोटो लेकर वो आपको पीडीएफ के तौर पर जो है वो अपलोड करना होगा। इसके अलावा अगर आप एक से ज़्यादा क्वेश्चंस के लिए REPRESENTATION डालना चाहते हो तो उसके लिए आपको अलग-अलग REPRESENTATION जो है वो डालनी पड़ेंगी, यानी हर क्वेश्चंस के लिए आपको अलग REPRESENTATION जो है वो डालनी होंगी। तो चलिए अब हम Jkssb की ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं और आपको लाइव बताते हैं कि आप REPRESENTATION कैसे फाइल कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम Jkssb की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं और यहाँ लेफ्ट कॉर्नर में आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आपने ये जो ब्लिंक करता हुआ लिंक है seeking of objections representations if any for the OMR based objective type written examinations held on 6/3/2022, तो इस लिंक पर आपने जो है वो क्लिक कर देना है। चलिए हम इस लिंक को जो है ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपसे मांगा जाएगा एप्लीकेशन नंबर। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर जो है वो भर देना है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आपको सिलेक्ट पोस्ट, पोस्ट जो है आपको सिलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पर जो कोड है आपको ये कोड इंटर करके आपको लॉगिन हो जाना है। तो चलिए मैं यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेशन नंबर्स और date of birth fill up कर लेता हूँ।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने अपना एप्लीकेशंस नंबर और डेट ऑफ बर्थ लगा के यहाँ से लॉगिन कर लिया है। अब आपको यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो फिलअप करनी होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्वेश्चन बुकलेट नंबर यहाँ पे जो है आपको फिलअप कर देना है। सेकंड ऑप्शन में यहाँ पे आपको क्वेश्चन सीरीज नंबर, जो भी आपकी क्वेश्चन बुकलेट का सीरीज नंबर था वो यहाँ पे आपको जो है वो मार्कअप कर देना है। उसके बाद अगर आप यहाँ से जो भी आपकी बुकलेट का सीरीज था ए या बी, वो आपको यहाँ से डाउनलोड करना है और जिस भी क्वेश्चंस की रिप्रेजेंटेशंस आप डालना चाहते हो उसका वहाँ से स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है और साथ में जो ऑफिशियल आंसर की है वो यहाँ से डाउनलोड करनी है और उसका भी स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है जो यहाँ पे ऑफिशियल आंसर की पे जो राइट आंसर जो दिया गया है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर डालना है जिस भी क्वेश्चंस की आप यहाँ पर REPRESENTATION डालना चाहते हो, जिसकी भी OBJECTION FILE करना चाहते हो। यहाँ पर 1 से लेकर 120 तक क्वेश्चंस जो हैं वो दिए गए हैं, तो जिस भी के लिए भी REPRESENTATION डालना चाहते हो वो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट कॉन्टेस्ट रिस्पॉन्स, यहाँ पर आपको रिस्पॉन्स जो है वो सबमिट करना है। यानी अगर Jkssb की जो ऑफिशियल आंसर की है उस पर अगर जो राइट आंसर है वो बी पार्ट दिया गया है, लेकिन आप क्लेम कर रहे हो कि बी नहीं बल्कि सी जो है वो राइट ऑप्शन है, तो आपको सी ऑप्शन यहाँ पे जो है वो क्लिक कर देना है। और सी ऑप्शन मार्क करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट में REPRESENTATION टेक्स्ट जो है वो फिलअप करना है। REPRESENTATION टेक्स्ट में आपको लिखना है कि ये क्वेश्चन जो है वो रॉन्ग क्यों है, उसको आपने यहाँ पे टेक्स्ट के तौर पर जो है एक्सप्लेन करना है। और लास्ट में जो भी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस प्रूफ हैं और जो आपने स्क्रीनशॉट्स लिए हैं वो सब, उन सभी का एक पीडीएफ फाइल बना के आपको यहाँ पे जो है वो अपलोड कर देना है। और यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपके पास आएगा सबमिट का बटन और सबमिट पर क्लिक करके आपकी जो REPRESENTATION है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। तो ये फ्रेंड्स पूरा प्रोसेस था Jkssb में REPRESENTATION FILE करने का। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम विजिट करो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.